What is refurbished smartphone? Refurbished smartphone क्या है? अगर आप नहीं जानते तो फिर आप आज इस वीडियो को लास्ट तक देखें। उसके पहले आप इस वीडियो को एक लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक करें। तो इस video पर मैं आप सभी को बताऊंगा कि रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन क्या है और एक असली स्मार्टफोन, आई मीन एक ओरिजिनल स्मार्टफोन एंड एक रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन के बीच में क्या डिफरेंस है। तो ये जो रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन है, इसके साथ आजकल बहुत सारे यूज़र जो है इसका नाम सुना होगा कि रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन, और रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन का क्रेज़ दिन ब दिन बढ़ भी रहा है। आप सभी को रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन ज़्यादातर जो ऑनलाइन मार्केट पर ही देखने को मिलेगा। लाइक आपको OLX पर मिल सकता है, अमेजन का रिफर्बिश्ड स्टोर है, फ्लिपकार्ट का भी रिफर्बिश्ड स्टोर है। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे रिफर्बिश्ड साइट इस टाइम पे आ चुका है जहां पर आप रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन को खरीद सकते हैं। लेकिन सवाल यह है कि रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन क्या है। देखिए, ये जो रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन होता है ये ओरिजिनल स्मार्टफोन का जो प्राइस है उससे बहुत ही ज़्यादा कम में आपको मिल सकता है। लाइक आपको 40% डिस्काउंट पर मिल सकता है, 50% डिस्काउंट पर भी आपको मिल सकता है ओरिजिनल स्मार्टफोन की प्राइस से। सपोज एक स्मार्टफोन है जिसका ओरिजिनल प्राइस सपोज 50,000 है, तो वो जो उसी फ़ोन का जो रिफर्बिश मॉडल है वो आपको 25,000 पर भी मिल सकता है। मतलब 50% डिस्काउंट पर भी आपको वो स्मार्टफोन मिल सकते हैं। बट जो स्मार्टफोन आपको 50% डिस्काउंट पर मिलेगा वो है रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन। अब इतना प्राइस का डिफरेंस देखने के बाद कुछ यूज़र को ऐसा लगता है कि जो यहाँ पर रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन है ये एक नकली स्मार्टफोन है, या फिर कुछ यूज़र को ऐसा भी लगता है कि ये क्लोन स्मार्टफोन है। तो क्या रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन का मतलब एक नकली स्मार्टफोन है या फिर एक क्लोन स्मार्टफोन है? नहीं। तो फिर रिफर्बिश्ड स्मार्टफोन का मतलब क्या है? तो मैं आप सभी को एक एग्जांपल देकर मैं आप सभी को समझाऊंगा। सो सपोज आपने एक स्मार्टफोन आज की डेट पर लिया है जिस स्मार्टफोन का प्राइस है फिफ्टी थाउजेंड। आपने एकदम ओरिजिनल एंड एकदम ओरिजिनल स्मार्टफोन लिया है एंड एकदम असली स्मार्टफोन आपने लिया है और उस स्मार्टफोन का प्राइस कितना है? फिफ्टी थाउजेंड। अब वो जो स्मार्टफोन है उस स्मार्टफोन को लेने के साथ आपको उस स्मार्टफोन पर जो है एक साल का सर्विस वारंटी एंड एक साल का रिप्लेसमेंट गारंटी आपको मिला है, राइट। अब वो जो स्मार्टफोन है उस स्मार्टफोन का आप यूज़ कर रहे हैं, यूज़ करते करते तीन महीने के बाद या फिर चार महीने के बाद आपको उस स्मार्टफोन पर थोड़ा सा फॉल्ट देखने को मिला है। वो किसी भी तरह का फॉल्ट हो सकता है, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो सकता है। आपने क्या किया, आपने देखा कि मुझे एक साल का जो यहाँ पर रिप्लेसमेंट गारंटी है एंड एक साल का यहाँ पर रिप्लेसमेंट वारंटी है, सॉरी सर्विस वारंटी है। तो आपने क्या किया, आपने शॉप पर गया एंड आपने दिखाया कि मेरे स्मार्टफोन पर ये प्रॉब्लम है। वो जो प्रॉब्लम है वो शॉप जो है फिक्स करके आपको दे सकते हैं, आप उसको ले भी सकते हैं। लेकिन आप देख रहे हैं कि मेरे पास रिप्लेसमेंट का गारंटी है तो फिर मैं उसी स्मार्टफोन को क्यों लूँगा रिपेयर करके, मैं एक उसी मॉडल का नया स्मार्टफोन ले लेता हूँ, क्योंकि आपको वो मुफ्त में मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक साल का रिप्लेसमेंट गारंटी आपके पास है। तो आपने क्या किया, वहाँ पर शॉप पर जाके उस स्मार्टफोन को दे दिया एंड उसके बदले में आपको एक नया स्मार्टफोन मिल गया उसी मॉडल का।
अब बात यह है कि जो स्मार्टफोन आपने दे दिया उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है, सपोज वहाँ पर माइनर से कुछ प्रॉब्लम है जिसको ईजिली रिपेयर किया जा सकता है या फिर ईजिली उसको फिक्स किया जा सकता है, लेकिन आपने नहीं लिया तो फिर आपने शॉप पर दे दिया, शॉप वाले क्या है ब्रांड के पास दे दिया। अब क्या क्या वो जो ब्रांड वाला है वो क्या किया है पर वो जो स्मार्टफोन है जो प्रॉब्लम था उसको रिपेयर कर दिया। रिपेयर करने के बाद, अब रिपेयर करने के बाद वो स्मार्टफोन का क्या करेगा? अब वो जो स्मार्टफोन है एक यूज स्मार्टफोन हो गया, आपने यूज़ किया था उस स्मार्टफोन को, तो वो लोग क्या करते हैं उस प्रॉब्लम को रिपेयर करने के बाद उस स्मार्टफोन को रिफर्बिश स्मार्टफोन के नाम से फिर से मार्केट पर लाता है, मार्केट पर सेल करने के लिए डाल देता है। अब यहाँ पर बात यह है कि अगर वो, वो जो स्मार्टफोन है जिसको रिपेयर करके यहाँ पर सेल करने के लिए डाला है, उस स्मार्टफोन का भी प्राइस अगर फिफ्टी थाउजेंड रखेगा एंड जो रियल या फिर ओरिजिनल स्मार्टफोन है उस फ़ोन का भी प्राइस यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड रखेगा, तो आप कौन सा वाला चूज़ करेंगे? आप जेन्युइनली जो असली वाला है या फिर जो नॉन यूज़ स्मार्टफोन है उसी को चूज़ करेंगे। यूज़ स्मार्टफोन को आप नहीं लेंगे पचास हज़ार रुपये दे के, क्योंकि आपको सेम प्राइस में दो स्मार्टफोन मिल रहे हैं। तो आप जो ओरिजिनल है जो कि यूज़ नहीं हुआ एक बार भी उसी को लेंगे। तो इसीलिए ब्रांड क्या करता है कि जो यूज़ स्मार्टफोन है जिसको जिसका जो प्रॉब्लम है उसको रिपेयर करके फिर से सेल पर डालता है, यूज़ स्मार्टफोन का प्राइस को यहाँ पर कम कर देता है एक ओरिजिनल स्मार्टफोन के मुकाबले में। लाइक एक ओरिजिनल स्मार्टफोन है फिफ्टी थाउजेंड, तो जो यूज़ स्मार्टफोन है या फिर जो रिफर्बिश स्मार्टफोन है उसका प्राइस यहाँ पर कर देता है थर्टी फाइव थाउजेंड या फिर फोर्टी थाउजेंड। तो जो यूज़र यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड बजट लेके आता है और फोर्टी थाउजेंड की बजट पर अगर उसको फिफ्टी थाउजेंड वाला एक बहुत ही अच्छा खासा स्मार्टफोन मिल जाता है, जो कि जो भी प्रॉब्लम था वो फिक्स कर दिया गया है, मतलब एकदम ओरिजिनल की तरह काम करेगा, थोड़ा दिन का यूज़ किया गया स्मार्टफोन है, तो फिर वो ज़्यादा देखता नहीं है, उसी स्मार्टफोन को ले लेता है। बिकॉज उसको जो है स्मार्टफोन के साथ मतलब है, उसको नया स्मार्टफोन हो या फिर यूज़ स्मार्टफोन हो, इसके साथ किसी भी तरह का मतलब नहीं है। और उसको फिफ्टी थाउजेंड वाला जो स्मार्टफोन है वो आपको थर्टी फाइव थाउजेंड में मिल रहा है, मतलब उसका बचत भी हो रहा है बहुत ही ज़्यादा। तो इसीलिए इस टाइम पे जो रिफर्बिश स्मार्टफोन है इसका क्रेज़ भी बहुत ही ज़्यादा है। और रिफर्बिश स्मार्टफोन का मतलब नकली स्मार्टफोन नहीं होता है, क्लोन स्मार्टफोन नहीं होता है, ओरिजिनल स्मार्टफोन ही होता है। उस पर थोड़ा सा प्रॉब्लम रहता है, जो प्रॉब्लम यहाँ पर फिर से रिपेयर करके उसको फिर से मार्केट पर सेल करने के लिए ब्रांड डालता है। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है, अगर आपको रिफर्बिश स्मार्टफोन का मतलब पता चल गया है, तो फिर वीडियो को आप एक लाइक करें, सारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल कॉल पर क्लिक करें। मिलता हूँ मैं आप सभी से दूसरे वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।